बिहार कृषि प्रधान राज्य और इस राज्य की आबादी का एक मोटा तबका कहीं ना कहीं जनसंख्या का खेती से जुड़ा हुआ है। खेती में अलग अलग प्रयोग से, परंपरागत खेती सहित अन्य खेतियों में अलग अलग विधियों से अपने जीविकों का उपार्जन कर रहे हैं, अपने जीवन को बदल रहे हैं। उन्हीं में से अब बिहार की महिलाएं भी खेती की ओर कदम बढ़ा रही हैं और खेती में आधुनिक तकनीक की मदद से खेती कर रही हैं। इन्हीं में से एक महिला हमारे साथ किसान हैं, संगीता जी हैं, जो कि पटना ज़िले की रहने वाली हैं और संगीता जी जीविका से भी जुड़ी हुई हैं, मशरूम की खेती करती हैं, जीरो टिलेज के माध्यम से आलू की खेती करती हैं और भी कई अलग अलग तरह के प्रयोग ये लगातार कर रही हैं। तो क्या है इनकी कहानी, कैसे घर के दीवारों से बाहर निकल के, चौखट से बाहर निकल के खेतों में उनका कैसे जाना हुआ, क्या रहा पूरी कहानी समझते हैं। संगीता जी, आपका kisan tak में स्वागत है। ये जर्नी कैसे रही, आ, क्योंकि घर के चौखट से बाहर निकलना महिलाओं के लिए बिहार में अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वो मानती है अभी भी है या ख़त्म हो गया है, धीरे धीरे ख़त्म?
नहीं, अभी भी है सर। तो मैं तो पहले घर से बाहर नहीं निकलती थी, एक छोटे परिवार से हूँ और मेरा नाम कुमारी संगीता हुआ। पहले मैं अपना परिचय दे दूँ, मेरा गांव फुलेलपुर हुआ, अथमलगोला प्रखंड में पड़ता है।
जी। हम्म। हम्म।
तो जब मैं अपनी बड़ी बच्ची का शादी किए, मेरा थोड़ा सा कंडीशन ख़राब था, तो बड़ी बच्ची का शादी किए तो मेरा और ये हो गया समय कुछ ये हुआ।
हम्म।
तो हमने घर सोचा कि हम घर से बाहर कदम रखते हैं तो हम अपने परिवार से पूछे, सास ससुर थे, घर में और परिवार थे, सभी ने इनकार किया, लेकिन मेरे हस्बैंड जो थे उन्होंने मेरा साथ दिया, बोले कि नहीं जाओ।
हम्म। थोड़ा सा हम्म हम्म।
तो सबसे पहले हम स्कूल गए पढ़ाने के लिए।
कब की ये कहानी है, कैसे क्या?
ये 2015 की कहानी है।
अच्छा, पंद्रह से पहले बेटी की शादी की।
तो हम्म, इक्कीस साल की हो गई थी।
हम्म। तो कैसे कैसे जीवन कैसे मतलब उससे पहले क्या था?
पर उससे पहले हम सिलाई करते थे, सिखाते भी थे और घर में सिलाई भी करते थे।
घर
उस समय बिजली की समस्या थी तो हम दिया, उस समय दिया जो लालटेन कहते हैं वो जला करके हम मैं सिलाई करती थी और अपने बच्चे का।
पति पति क्या करते?
पति प्राइवेट जॉब करते थे, उस समय उतना पैसा नहीं था, घर का स्थिति भी ख़राब था, किसी तरह से अपना जीविका चलाती थी सिलाई करके।
हम्म। हम्म।
जब बच्ची का शादी किए तो थोड़ा सा मेरा कंडीशन ख़राब हो गया, तो मैं सोची कि सिलाई से कुछ होने वाला नहीं है। तब हम गांव में ही एक प्राइवेट स्कूल है उसको पकड़े, वहीं पढ़ाने के लिए जाती थी। तो वही पंद्रह सोलह सौ रुपया उसमें मिलता था। कुछ हस्बैंड भी कमाते थे, दोनों मिलके अपना जीविकोपार्जन करते थे।
हम्म।
बच्चे को भी पढ़ाना है, मूर्ख तो रखना नहीं है। उसके बाद हमें जीविका की दीदी से भेंट हुई तो हम जीविका में जुड़े। फिर हम सीसी दीदी से बात किए कि दीदी हमको भी इसमें कुछ काम दिलवा दीजिए जिससे मेरा समय बेटर हो सके।
हम्म।
तो उन्होंने हमें सीएम पद पर रखा। हमने ग्रुप बनाई, पंद्रह ग्रुप बनाई और उसमें
पंद्रह लोगों का एक ग्रुप बनाया आपने?
नहीं, दस से बारह उसमें रहती है महिला तो दस या बारह, ज़्यादातर पंद्रह तो पंद्रह से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए ग्रुप।
हम्म। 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 तो पंद्रह लोगों का एक ग्रुप था ना?
हाँ पंद्रह लोगों का एक ग्रुप तो वैसे हाँ पंद्रह आदमी का एक ग्रुप हुआ तो हमने पंद्रह ग्रुप बनाई तो उसका एक ग्राम संगठन होता है।
आप उस आप उसको हेड कर रही थे? अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म तो
तो फिर उसमें हमको पैसा मिला, पहले तो कम साढ़े सात सौ रुपया मिला कुछ दिन।
महीना महीना।
तीन महीना तो ऐसे ही खटे।
अच्छा फिर महीने महीने सात सौ रुपये मिलना शुरू हुआ।
हाँ साढ़े सात सौ रुपया मिला।
हम्म।
उसके बाद धीरे धीरे बढ़ा, अभी छः हज़ार रुपया मिलता है। आउटी काम भी करते हैं तो उससे आउटी भी पैसा आता है। तो जब जीविका में हम जुड़े तो बी के बी से यहीं से विष्णु सर थे, विष्णुदेव सर, बी डी सर, उन्होंने कॉल किया जीविका में कि कुछ महिला को मशरूम की ट्रेनिंग करवाना है, जो जो इच्छुक है उसको भेजिए।
हम्म हम्म।
तो उसमें मेरा नाम भी आया तो हमने यहाँ आकर के मशरूम की ट्रेनिंग ली दो हज़ार उन्नीस में।
कब किया मशरूम की ट्रेनिंग आपने? कौन से मशरूम?
वो ओस्टर था बटन था और दूधिया तीनों में हाँ।
बटर हम्म दो हज़ार
तो हमने मशरूम की खेती की, उसके बाद बहुत सारी महिला को, पैंतीस महिला को गाँव से ला करके यहाँ ट्रेनिंग करवाई। मैं खुद लेके आती थी सारी महिला को।
हम्म कितना किलोमीटर था?
यहाँ से मेवड़ा फुलेलपुर दे,
कभी कभी कितना किलोमीटर होगा कुछ आइडिया?
फिर भी हमको लगता है कि दस से बारह किलोमीटर पर डे हाँ लेके आना है और लेके जाना है सुरक्षित।
बारह किलोमीटर से पर डे आप तीस पैंतीस महिलाओं को लेके आ रहे थे। हम्म।
जिस महिला को हम लाए अपने तो उसको तो सुरक्षित ले जाना है।
हम्म। तो फिर अच्छा मशरूम की ट्रेनिंग ली तो कैसे मशरूम में आई खेती में कैसे आई?
तो जब मतलब किचन गार्डन का हम खेती किए, यहीं से हमको खेती का अनुभव हुआ।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ आए तो देखे कि मतलब सब्ज़ी का खेती लगा हुआ है। तो ऐसे घर में तो परोड़ और भिंडी हर कोई लगाता है। तो हमने सोचा कि हम भी अपने खुद से जाके खेती में, खेत में जाके सब्ज़ी की खेती करते हैं।
हम्म
तो थोड़ा सा हम लोग को दो कट्ठा का एक प्लॉट है तो उसमें जाके हम लोग किचन गार्डन का खेती किए दो कट्ठा में।
हम्म। दो कट्ठा में। हम्म।
तो सब तरह का सब्ज़ी लगाए कि थोड़ा सा भिंडी, बैंगन, साग, वो चटनी के लिए धनिया और थोड़ा सा ये क्या कहते हैं लौकी, जो भी हो थोड़ा थोड़ा हम सब सब्ज़ी लगाए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
उसके बाद फिर जीविका में एक दिन वीओ का मीटिंग था तो कोई सर आए, उनका नाम सुरेश सर है।
हम्म। हम्म चलिए ठीक है।
तो उन्होंने जीरो टिलेज विधि द्वारा आलू की खेती करने के बारे में बताए तो हम लोग उत्सुक हुए कि हम करेंगे खेती।
जी।
तो जब हम खेती किए, आलू की खेती जब हम करना शुरू किए तो बहुत सारे लोग व्यंग बना रहे थे कि पहले तो था मतलब कृषि प्रधान देश, अब हो गया है स्त्री प्रधान देश।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोगों का तो काम है व्यंग करना और मेरा काम है ये कान से सुनना।
हम्म। कितना एरिया में शुरू किया आपने खेती?
सबसे पहले हम चार कट्ठा में लगाए।
कितनी ज़मीन है आपके पास?
मेरे पास अभी तो पर्सनल मेरा नहीं है, ससुर जी का है, जो एक बीघा दिए हैं, तो उसमें हम चार कट्ठा में लगाए।
हाँ तो मतलब वही। एक बीघा में ही अपना खेती का पूरा प्रयोग करते रहते हैं।
हाँ, प्रयोग करते रहे।
चार कट्ठा में लगाई फिर।
तो चार कट्ठा में लगाए, तब मतलब बिना जुताई के धान कटने के एक सक उसका नमी देखा जाता है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
नमी देखने के बाद हमने
तो कितना इनकम हुआ इससे? जीरो टिलेज लागत कितना ही और क्या रहा?
इससे जैसे पंद्रह से बीस परसेंट हमको पहले जो आलू लगाते थे उसके अपेक्षा से ये जीरो टिलेज विधि द्वारा जो खेती किए पंद्रह से बीस प्रतिशत हमको फ़ायदा हुआ।
हम्म। तो अभी क्या है कहानी? अभी कितना हो जा रहा है खेती से आप मशरूम से?
अभी हम अच्छा कमा लेते हैं और मेरा जीविक मतलब जीविकोपार्जन है वो भी बेटर हो गया, पहले से बहुत बेटर।
कितना कुछ बता सकती हैं कितना?
हाँ, बच्चे लोग को ग्रेजुएशन करवा दिए, बच्ची दो लड़का दो लड़की है।
कितने बच्चे हैं परिवार में? एक लड़की की शादी हो चुकी है।
एक दोनों बच्ची का शादी कर दी, एक बच्ची का इस बार शादी किए हैं।
अच्छा इसी इस अब कमाई से ही। ज़मीन उमीन हटाना नहीं पड़ा क्योंकि गांव में बड़ा देखने पड़ता है ज़मीन हटाना पड़ता है।
कमाई से नहीं नहीं हाँ नहीं, घर भी पहले घर नहीं था मेरे पास, शौचालय नहीं था, कमा करके जीविका से और यही सब खेती से हम घर भी बना लिए। मेरे पास सब चीज़ का व्यवस्था है।
एक इनकम कितना हो जा रहा है मैम आपका? खेती से जीविका से जो आप सीएम बता रही थी ना वो है तो उससे पाँच छः हज़ार जो आपको मिलता है।
मैं हम्म हम्म। हाँ।
कितना एक खेती और तमाम चीज़ मशरूम से कितना है?
तो जैसे मशरूम तो सीजनली लगाते हैं ना, मशरूम से जैसा सीजन हुआ मशरूम लगाते हैं तो उससे इस बार नहीं लगाए थे, पहला बार लगाए थे, इस बार शादी था घर में तो नहीं लगा लगाए।
हम्म। हाँ ठीक।
नब्बे रुपया के जी, सौ रुपया के जी के हिसाब से।
कितना हो जाता है? कितनी ग्रोथ कितनी इनकम हो जाती है?
फिर भी दस बारह हज़ार से ज़्यादा ही कमा लेते हैं।
महीने का?
नहीं, पूरा जैसे छोटा पहले छोटा लगा के देखे।
हाँ हाँ। नहीं अभी का बता रहा अभी का मैम।
अभी का अभी तो लगाए नहीं है, सीजन आएगा।
सालाना कितना हो जाता है मशरूम खेती आलू की खेती आपका जो है उससे मोटा मोटा?
सालाना तो लाख रुपया से ऊपर।
लाख दो लाख दो लाख से ऊपर है?
हाँ, दो लाख से ऊपर सब मिला के।
सब मिला के दो लाख ढाई लाख आराम से दो ढाई लाख रुपया आराम से आप शुद्ध कमा ले रही हैं।
हम्म। हाँ हाँ, शुद्ध कमा ले रहे हैं और मेरा ये भी चेंज हो गया, मेरा जीविका भी बेटर हो गया।
हम्म।
अब हम लोग अच्छे से रह रहे हैं।
अच्छा आखिरी सवाल आपसे है कि महिलाएं जो हैं ग्रामीण क्षेत्र की उनके लिए क्या कहेंगे?
महिलाओं के लिए हमें यही कहना है कि घर से बाहर कदम करो तो बहुत कुछ मतलब महिलाओं को मिलेगा, अपना मान सम्मान मिलेगा, महिलाओं को अपने नाम से जाना जाएगा।
हम्म हम्म
उनके हस्बैंड या ससुर किसी के नाम से नहीं, महिलाओं को खुद के नाम से जाना जाएगा। जैसे अभी हम खुद अपने नाम से जाने जाते हैं अपने गाँव में, बूढ़ा हो, बुजुर्ग हो, बच्चे हो, सब हमें मेरे नाम से जानते हैं और सब हमको मान सम्मान ही देते हैं।
मान सम्मान बढ़ा, जो व्यंग करते थे वो खत्म हो गया।
बहुत मान सम्मान ख़त्म हो गया। बैंक कहाँ चला गया कुछ पता नहीं है। अभी लोग हम ही से सलाह लेने के लिए आते हैं कि खेती कैसे किए, आलू का खेती कैसे किए, मशरूम का कैसे किए, हमको बताइए, तो हम बताते हैं।
तो जी हाँ, थी संगीता जी और बिहार की महिलाएं, जैसा मैं कह रहा था कि अब निकल रही हैं घरों से और घरों से निकल में उसमें जीविका का बड़ा ही योगदान रह रहा है बिहार में, कि बिहार में कई ऐसी महिलाएं हैं जिन्होंने जीविका के माध्यम से जुड़ के अपने जीवन में काफ़ी बदलाव किए हैं। उन्हीं में से संगीता जी भी हैं, जीविका से जुड़ी और जीविका के बाद धीरे धीरे कदम बढ़ाते गई, मशरूम में आई, मशरूम से सब्जी की और सब्जी में अब आलू की खेती से भी कमाई कर रही हैं। तो उम्मीद करते हैं कि और भी हमारी ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएँ या शहरी क्षेत्र की महिलाएँ कुछ करना चाहती हैं, जिनके पास कुछ ज़मीन है, तो वो आराम से प्रशिक्षण लीजिए और इस तरह के जीवन में आप भी बदलाव करिए। कमाई के लिए कुछ लोग संपन्न हैं तो कमाई के लिए नहीं बल्कि दूसरे के लिए प्रेरणा के लिए भी वो खेती करिए कि ताकि अन्य महिलाएं भी आपको देख के आगे बढ़ती रहें। खेती, कृषि और पशुपालन से जुड़ी हुई तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए kisan tak. नमस्कार।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।
kisan tak.
खाना है तो उगाना है।
kisan tak खाना है तो उगाना है।
kisan tak
खाना है तो उगाना है।
kisan tak
खाना है तो उगाना है।
kisan tak
खाना है तो उगाना है।
kisan tak खाना है तो उगाना है।